हेलो बच्चों, welcome to Rezang La education. मेरा नाम है भारती और मैं हूं आपकी ज़ूलॉजी एजुकेटर। हम लोग animal kingdom कर रहे हैं, यानी कि हम लोग कर रहे हैं सबसे बड़ा चैप्टर, ठीक है। और थोड़ा आ, क्या कहते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें याद करने की हैं, बट आपको क्या करना है, आपको बस इसको हर हफ्ते रिवाइज कर लेना है ना। अभी जो पढ़ा रही हूँ वो डेली रिवाइज करना है, फिर हर हफ्ते इसको रिवाइज करोगे यार तो ये चैप्टर आराम से दिमाग में बैठ जाएगा, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, आपको भी पता है ये चीज़, ठीक है। अब लास्ट क्लास तक हम लोगों ने क्या कर लिया था, फाइलम आर्थ्रोपोडा तक सारा कुछ कर लिया था। अब हम आ गए हैं किस पे, मोलस्का पे, ठीक है, मोलस्का पे आ गए हैं। अब हमने आर्थ्रोपोडा के बारे में यार एक चीज़ पढ़ी थी कि that is the largest phylum of animal kingdom. Largest phylum है किसका, animal kingdom का। तो सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है आपका, फाइलम मोलस्का। ये क्या है, this is the second largest phylum, ठीक है। ये क्या है, सेकंड लार्जेस्ट फाइलम है किसका, एनिम, किंगडम एनिमेलिया का। अब जब भी हम लोग मोलस्कन्स की बात करते हैं तो मोलस्कन की अगर हम लोग बॉडी देखें तो they are the soft bodied organism, है ना। ऐसा लगेगा बिल्कुल ऐसे मुलायम मुलायम सॉफ्ट सॉफ्ट सी बॉडी रहती है इनकी, ठीक है। ये क्या है, they are the soft body organism, ठीक है, सॉफ्ट बॉडी ऑर्गेनिज्म है। और अगर हम लोग देखें कि ये रहते कहाँ हैं, तो अगर इनका हैबिटेट देखें तो they are aquatic and terrestrial, they are both aquatic and terrestrial. पानी में भी मिलेंगे और बाहर भी मिलेंगे, ठीक है, अक्वाटिक एंड टेरेस्ट्रियल, ठीक है। अब जब हम लोग इसके बॉडी स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो बॉडी स्ट्रक्चर कैसा है कि इनकी बॉडी में ना यार एक शेल प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है, शेल प्रेजेंट है। शेल के अंदर मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म रह रहे हैं, एक शेल है उसके अंदर मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म रह रहे हैं, और उस शेल की कैविटी को बोला जाता है मेंटल कैविटी। यानी कि मेंटल कैविटी के अंदर कौन रह रहा है, ये सारे ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। और बॉडी की अगर हम लोग बात करें तो बॉडी इज डिफरेंशिएटेड इनटू, पहले तो ये याद रखना है एक शेल है, शेल के अंदर ये रह रहे हैं और शेल की कैविटी को क्या बोला जा रहा है, मेंटल कैविटी बोला जा रहा है। अब हम लोग उस ऑर्गेनिज्म की बॉडी के बारे में जब बात करते हैं तो बॉडी क्या है, differentiated into head, visceral hump and muscular foot, ठीक है, हेड, विसरल हम्प and muscular foot. इन तीनों चीज में इनकी बॉडी क्या रहती है, डिवाइडेड है, ठीक है। तो एक बार डायग्राम बना के दिखा देती हूँ, ठीक है। अब क्या है, हमने क्या बोला है, ऊपर क्या है, एक शेल है, ठीक है। ऊपर क्या है, ये क्या है, मान लो शेल है, ठीक है। फिर ये है आपकी, ये क्या है, मेंटल कैविटी है, पूरी ही मेंटल कैविटी है। और इस मेंटल कैविटी के अंदर कौन है, आपका ऑर्गेनिज्म बड़े प्यार से बैठा हुआ है। इस मेंटल कैविटी के अंदर क्या है, आपका ऑर्गेनिज्म बड़े प्यार से बैठा हुआ है। तो देखो कुछ ऐसा ऐसे करके बैठा हुआ है, ठीक है। अब जब हम लोग इसकी बात करते हैं तो इसके पास क्या है, gills भी यहाँ पर प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है यहाँ पर, क्या है, gills है, ठीक है। ये क्या है, दिस इज दी हेड, ठीक है। यहाँ पर ये ऊपर वाला, ये वाला रीजन क्या है, ये है आपका हम्प। और यहाँ पर दिस रीजन, यहाँ पर क्या है, ये है आपका, यहाँ पर प्रेजेंट होता है इनका मस्कुलर फुट, ठीक है। क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पर प्रेजेंट होता है इनका मस्कुलर फुट, ठीक है। अब जब इनके यार उसकी बात करते हैं ना, इनके अंदर भी क्या प्रेजेंट है, गैंग्लियॉन्स प्रेजेंट है, यानी कि नर्वस सिस्टम का कुछ पार्ट यहाँ पर भी प्रेजेंट होता है। तो एक बार देख लेते हैं, जो गैंग्लियॉन यहाँ प्रेजेंट है, हेड रीजन में प्रेजेंट होती है, उनको बोला जाता है यार फ्रंटल गैंग्लियॉन। क्या बोला जाता है, फ्रंटल गैंग्लियॉन, ठीक है, ठीक है। ये क्या है, फ्रंटल गैंग्लियॉन, ठीक है। अब कुछ गैंग्लियॉन यहाँ पर भी प्रेजेंट है, मस्कुलर फुट के आसपास भी प्रेजेंट होती है, और उन गैंग्लियॉन को बोला जाता है पीडल गैंग्लियॉन। यहाँ पर प्रेजेंट है, क्या बोला जाता है, पेडल, यानी कि किसके पास प्रेजेंट है, फुट के पास प्रेजेंट है, तो क्या बोला जा रहा है, पैडल गैंग्लियॉन। और कुछ यहाँ पर भी प्रेजेंट होंगी ऑब्वियसली, ठीक है, तो इनको क्या बोला जाता है, विसरल गैंग्लियॉन।
ठीक है, ये सारी चीजें यहाँ पर क्या बोली जा रही हैं, ये सारी चीजें यहाँ पर इस ऑर्गेनिज्म के अंदर, इसकी बॉडी के अंदर क्या होती है, प्रेजेंट होती है। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है बच्चों, क्लियर है ना? ठीक है, अब जब हम लोग इसकी बाकी की जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करते हैं, जब हम लोग इसकी बाकी की जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करते हैं तो इनका हमने क्या बोला है, इनकी बॉडी कहाँ है, शेल के अंदर प्रेजेंट है। तो अगर हम लोग बात करें उस शेल की, तो वो शेल किससे बना हुआ है, शेल बना हुआ है सी ए सी ओ थ्री यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट, और एक तरह का प्रोटीन जिसको हम लोग बोलते हैं कैनकोलिन प्रोटीन। क्या बोला जाता है, कैनकोलिन प्रोटीन। तो आपका इसका जो ये शेल है, shell is made up of C A C O three and कैनकोलिन protein. ठीक है, C A C O three से बना हुआ है शेल और कैनकोलिन प्रोटीन से बना हुआ है। ठीक है, अब इसके पास अगर हम लोग बॉडी वॉल की बात करें तो इसकी बॉडी वॉल में ना सिलिएटेड एपिडर्मिस भी प्रेजेंट होता है। ठीक है, क्या प्रेजेंट है, सिलिएटेड एपिडर्मिस प्रेजेंट। ठीक है, सिलिएटेड एपिडर्मिस क्या होती है, प्रेजेंट होती है। ठीक है, अब यार बाकी तो आप लोगों को पता है इसके बारे में, बाकी क्या पता है इसके बारे में कि इनके पास क्या-क्या है, है ना, क्या-क्या है, आ, कौन-कौन सी, अगर बेसिस ऑफ classification की बात करें तो बॉडी लेवल कौन सा है, organ system level of organisation है। बॉडी कैविटी कैसी है, Arthropoda Mollusca, Annelida Arthropoda, Arthropoda Mollusca किसमें आ रहे थे, शाइजोसिलोमेट्स में आ रहे थे। ठीक है, अगर, अ, symmetry की बात करें तो ये कौन है, they are bilaterally symmetrical, यानी कि कोई एक सिंगल प्लेन ऐसा है जहां से क्या हो रहा है, इनका डिवीजन हो रहा है। ठीक है, ठीक है, अब यार एक चीज जो इसमें हमें देखनी है वो ये है कि इनके पास ना, इनके पास कुछ चीजें प्रेजेंट है। फॉर एग्जाम्पल इनके पास प्रेजेंट है क्या, रेड्यूला। क्या प्रेजेंट है, रेड्यूला प्रेजेंट है, और आई भी प्रेजेंट है। अगर जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करें तो इनके पास प्रेजेंट होता है एक organ of radula, organ of radula. ये क्या है, एक तरह का रैस्पिंग ऑर्गन है। कैसा ऑर्गन है, रैस्पिंग ऑर्गन है। और ये यूज क्यों हो रहा है, ये क्यों प्रेजेंट है इसकी बॉडी में, क्योंकि ये ऑर्गन के वजह से इस ऑर्गेनिज्म को क्या मिल रहा है, न्यूट्रिशन मिल रहा है। क्या मिल रहा है, न्यूट्रिशन मिल रहा है। इसके अलावा इनके पास क्या प्रेजेंट होती है, आंखें भी प्रेजेंट होती है, आईज प्रेजेंट होती है, लेकिन एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर पे, ऐसे करके रॉड लाइक स्ट्रक्चर पे प्रेजेंट होती है। Eye present on a rod like structure, और इस रॉड लाइक स्ट्रक्चर को क्या बोला जाता है, ओमैटोफोर, कॉल्ड ओमैटोफोर, ठीक है। इस ओमैटोफोर पे क्या प्रेजेंट है? इसकी आंखें प्रेजेंट है, ठीक है। आंखें यानी कि इसके पास भी क्या है? सेंसरी ऑर्गन्स प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? सेंसरी ऑर्गन्स भी प्रेजेंट है, ठीक है। इसके पास भी प्रेजेंट है क्या? स्टैटोसिस प्रेजेंट है, कीमो रिसेप्टर भी प्रेजेंट है, ठीक है, ठीक है। क्या प्रेजेंट है? स्टैटोसिस। स्टैटोसिस फिर से आ रहा है, किस लिए यूज हो रहा था? It is a balancing organ. क्या है ये? एक बैलेंसिंग ऑर्गन है, ठीक है। इसके अलावा क्या बोला मैंने? इसके पास प्रेजेंट है कीमो रिसेप्टर्स, और इन कीमो रिसेप्टर्स को, इन कीमो रिसेप्टर्स को क्या बोला गया है? इन कीमो रिसेप्टर को बोला गया है ऑस्फ्रो, ऑस्फोरेडिया। क्या बोला गया है? ऑस्फो, ऑस्फ्रेडिया, ठीक है। क्या बोला गया है? ऑस्फ्रेडिया, ठीक है। अब इसके अलावा भी इनके पास क्या प्रेजेंट है? इसके अलावा इनके पास प्रेजेंट है मस्कुलर फुट, ठीक है, मतलब मस्कुलर फुट प्रेजेंट है। ये ऑस्फोरेडिया भी कहां प्रेजेंट है? On muscular foot. Muscular foot पे ही ये कीमो रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं। इनके फुट पे ही क्या प्रेजेंट है? कीमो रिसेप्टर प्रेजेंट है। अगर मैं डेवलपमेंट की बात करूं, अगर मैं डेवलपमेंट की बात करूं तो इनमें हमें क्या दिखती है? इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलती है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलती है, ठीक है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, अ, दिख गई। सर्कुलेशन कैसा है इनमें? ओपन मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा हम अगर मैं बताऊं तो ये क्या है? They are dioecious, dioecious organism है, ठीक है। इसके अलावा अगर, अ, इनका ये बताऊं कि ओवी पेरस है, विवी पेरस है, तो ये ओवी, ओवी पेरस ऑर्गेनिजम्स में मोस्टली क्या है? ओवी पेरस, ओवी पेरस ऑर्गेनिज्म है मोस्टली, यानी कि फॉर Reproduction, Reproduction करते समय ये क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं? दे प्रोड्यूस एग। क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं? दे प्रोड्यूस एग, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है। अब यार देखो ये सारी चीजें यहाँ पर क्या है, प्रेजेंट है। अगर हम लोग जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मोलस्का की बात करते हैं, आपको पता है क्या कर रहा है, आपको पता है कि इसके पास आपका, आ, क्या प्रेजेंट है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट है। अक्वेटिक है तो अमोनोटेलिक होंगे, यानी कि अमोनिया रिलीज कर रहे हैं। इसके अलावा आप लोगों को पता है कि अगर इनके एक्सक्रीटरी ऑर्गन की बात करें तो इनके पास क्या है, केवर्स ऑर्गन है या गिल से भी एक्सक्रीशन करते हैं। तो ये सारी हमने ऑलरेडी बेसिस ऑफ classification में पढ़ लिया है, ठीक है। अब मोलस्का के बाद, मतलब मोलस्का के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स से होते हुए अब थोड़ा इनकी क्या कर लेते हैं, क्लासेस ऑफ मोलस्का कर लेते हैं, ठीक है। क्लासेस ऑफ मोलस्का। अब जब हम लोग क्लासेस ऑफ मोलस्का की बात कर रहे हैं, यानी कि हमने यार इनको भी फर्दर किसी चीज के बेसिस पे क्या करा होगा, डिवाइड करा होगा। हमने क्या किया होगा, किसी चीज के बेसिस पे इसको डिवाइड करा होगा। तो हमने इसको डिवाइड करा है कि कितने शेल इसकी बॉडी में प्रेजेंट है, कितने शेल प्रेजेंट है, कहाँ प्रेजेंट है, कैसे प्रेजेंट है। कहीं ना कहीं शेल के बेसिस पे इनकी क्लासेस को बनाया गया है। ठीक है, क्लियर है। अगर हम लोग इनकी क्लासेस की बात करें, अगर हम लोग इनकी क्लासेस की बात करें तो हमारे पास कितनी क्लासेस हैं, सात क्लासेस में इनको क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। तो एक बार हम लोग देख लेते हैं इनकी क्लासेस को। ठीक है, तो किसके बेसिस पे डिवाइड करा है, बेस्ड अपॉन शेल, शेल के बेसिस पे डिवाइड करा गया है। एक बार मैं छह एरो बना, सात एरो बना लेती हूं, फिर हम लोग लिखेंगे। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स और सेवन। सात में क्या किया गया है, डिवाइड करा गया है। ठीक है, ठीक है, चलो अब लिख लेते हैं। पहली जो क्लास है उसका नाम है मोनोप्लैकोफोरा। क्या नाम है, मोनोप्लैकोफोरा। ये वो क्लास है जिसमें क्या प्रेजेंट है, जिसमें सिंगल शेल प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट है, सिंगल शेल प्रेजेंट है। ठीक है, सिंगल शेल यहां पर आपको देखने को मिलेगा। और अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो इसका एग्जाम्पल है नियोप्लाइना। क्या एग्जाम्पल है, नियोप्लाइना। ठीक है, अब जो दूसरी क्लास है, जो दूसरी क्लास है उसका नाम है ए प्लैकोफोरा। ए वर्ड आ गया तो इसके पास शेल नहीं है। ये क्या है, दूसरी क्लास कौन सी है, ए प्लैकोफोरा। और अगर हम लोग ए प्लैकोफोरा का, आ, फो, फोरा की बात करते हैं तो इसमें शेल इज एब्सेंट। इसमें शेल क्या है, एब्सेंट है। ठीक है, इसमें क्या है, शेल एब्सेंट है। और एग्जाम्पल की बात करूं तो एग्जाम्पल इज नियोमेनिया। ठीक है, क्या है एग्जाम्पल, नियोमेनिया। ठीक है, अब जब हम लोग थर्ड क्लास की बात करते हैं, यानी कि थर्ड क्लास की बात करते हैं, तो वो है हमारी पॉलीप्लैकोफोरा। क्या है, क्या नाम है, पॉलीप्लैकोफोरा।
पॉली यानी कि पॉली का मतलब क्या है? जनरल, जनरली अगर मैं पूछूं कि बच्चों पॉली का मतलब क्या है, तो पॉली का मतलब क्या है? ज्यादा, एक से ज्यादा। तो यहां पर आपको मिल जाते हैं मल्टीपल शेल। क्या मिल जाते हैं? मल्टीपल शेल मिल जाते हैं। और अब अगर मैं इनके एग्जाम्पल की बात करूं तो इनका एग्जाम्पल है कीटोप्लूरा, या हम लोग बोलते हैं उसको काइटन। क्या बोला जाता है? कीटोप्लूरा। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो इसका एग्जाम्पल में आ जाता है कीटोप्लूरा, या इसको बोला जाता है, प्यार से क्या बोला जा रहा है इसको छोटू? इसको बोला जा रहा है काइटन। ठीक है, क्लियर है। अब जो नेक्स्ट क्लास है, नेक्स्ट क्लास है हमारी वो है स्कैफोपोडा। क्या है? स्कैफोपोडा। अब जब हम लोग स्कैफोपोडा की बात करते हैं तो इसके अंदर जो शेल प्रेजेंट है वो है ट्यूब्यूलर शेल प्रेजेंट है इसके अंदर। ठीक है, शेल है और कैसा है? ट्यूब्यूलर शेल प्रेजेंट होता है। और इसका एग्जाम्पल है डेंटेलियम या फिर टस्क शेल। क्या है एग्जाम्पल? डेंटेलियम, और जिसको हम लोग प्यार से क्या बोलते हैं? टस्क शेल भी बोला जाता है। इसको प्यार से क्या बोला जाता है? टस्क शेल भी बोला जाता है। ठीक है, क्लियर है। अब जो हमारी नेक्स्ट क्लास है बच्चों, दैट इज गैस्ट्रोपोडा। क्या है? गैस्ट्रोपोडा। अब जब हम लोग गैस्ट्रोपोडा की बात करते हैं तो यहां पर आपको जो शेल मिल रहा है दैट इज कॉइल्ड, और ये, ये वाला टाइप ऑफ शेल आपने काफी बार देखा भी होगा। ठीक है, कॉइल्ड शेल यहां पर आपको देखने को मिलता है। और जब हम लोग कॉइल्ड शेल की बात करते हैं तो ये कौन से ऑर्गेनिज्म के पास है? पाइला के पास है और अप्लाइसिया के पास है। किस किस के पास है? पाइला के पास है और अप्लाइसिया के पास आपको देखने को मिलेगा। किसके पास? पाइला। पाइला का दूसरा नाम है एप्पल स्नेल। ठीक है, और दूसरा कौन सा है? अप्लाइसिया, और इसका दूसरा नाम है सी हेयर। ठीक है, क्लियर है। अब नेक्स्ट जो क्लास है हमारी गैस्ट्रोपोडा के बाद जो हमारी क्लास है बच्चों वो है हमारी पेलिसिपोडा। क्या है? पेलिसिपोडा। अब जब हम लोग पेलिसिपोडा की बात करते हैं तो इसमें जो शेल है, इसमें जो आपको शेल मिलेगा बच्चों वो क्या मिलेगा? इसमें आपको दो वॉल्व मिलेंगे, मतलब शेल है और उसके अंदर क्या बने हुए हैं? वॉल्व बने हुए हैं। तो कितने वॉल्व बने हुए हैं, कितने सेक्शन बने हुए हैं? दो वॉल्व यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। तो ये आपको कहां मिलता है देखने को? ये मिलता है आपको यूनियो में और पिंकटेडा में। ठीक है, कहां देखने को मिलता है? यूनियो में और पिंक्टेडा में। और पिंक्टेडा का दूसरा नाम क्या है? Pearl oyster. क्या नाम है? पर्ल ऑयस्टर, ठीक है, क्लियर है। पर्ल ऑयस्टर क्या है? आपके यूनियो, अ, पिंक्टेडा का दूसरा नाम है पर्ल ऑयस्टर, यानी कि ये पर्ल बनाते हैं, उसके बेसिस पे इनका नाम क्या रख दिया है? पर्ल ऑयस्टर बना रख दिया है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो क्लास है हमारी वो है सिफेलोपोडा। सिफेलोपोडा, क्या ये वर्ड सुना सुना लग रहा है? क्या मैंने ये वर्ड पहले कहीं यूज करा है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, बताओ, याद रहना चाहिए ना, है। तो हमने यूज किया था, हमने बोला था मोलस्का में ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है, लेकिन ये इकलौती ऐसी क्लास है जहां पर आपको क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलेगा, और मैंने लिखवा दिया है, आप यहां पर भी फिर से लिख लेना ताकि आपको याद रहे, ठीक है। तो इसमें या तो शेल जो होता है वो रिड्यूस्ड होता है, या फिर और यूजुअली क्या हो रहा है, उस शेल के अंदर ऑर्गेनिज्म है, लेकिन इस केस में आपका जो शेल है वो ऑर्गेनिज्म के अंदर मिलेगा, यानी कि इंटरनल शेल प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है, इंटरनल शेल प्रेजेंट हो सकता है। और एग्जांपल्स की बात करें हम लोग यहाँ पर, तो हमारे एग्जांपल हैं स्क्विड, ऑक्टोपस, ऑक्टोपस तो सबने देखा हुआ है, हैं, स्क्विड है, ऑक्टोपस है, और क्या है, सीपिया। क्या है, सीपिया। अगर अब हम लोग इनके नाम की बात करें, दूसरे नाम की बात करें, तो सीपिया का नाम है क्या, कटल फिश। सीपिया का नाम क्या है, कटल फिश। ऑक्टोपस का नाम है डेविल फिश, और स्क्विड का नाम है लॉलीगो, ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ है बच्चों, यहां पर खत्म होती हैं आपके, अ, क्लासेस ऑफ मोलस्का। अब क्लासेस ऑफ मोलस्का के बाद आपको एक चीज और याद रखनी है, हमने बात करी यार यहाँ पर किस चीज की, हमने बात करी है पर्ल फॉर्मेशन की। तो जब हम लोग पर्ल फॉर्मेशन की बात करते हैं तो पर्ल फॉर्मेशन क्या है, यूजुअली क्या होता है, जब इन पर्ल ऑयस्टर की बॉडी के अंदर कोई भी फॉरेन पार्टिकल निकलता है, डलता है, मतलब जैसे फॉरेन पार्टिकल क्या हुआ, इनकी बॉडी में घुस गया, ठीक है, फॉरेन पार्टिकल घुसा, फॉरेन पार्टिकल एंटर्ड, जैसे ही ये फॉरेन पार्टिकल एंटर होगा इनका डिफेंस मैकेनिज्म शुरू होता है, शुरू होता है किसका, पर्ल ऑयस्टर का। डिफेंस मैकेनिज्म में ये क्या करते हैं, ये इस फॉरेन पार्टिकल के चारों तरफ एक लेयर सिक्रीट करते हैं जिसका नाम है nacre layer, nacre layer secreted. अब जब नैक्रे लेयर यार सिक्रीट हो जाती है, नैक्रे लेयर जब सिक्रीट हो जाती है तो क्या होता है, तब वो जो नैक्रे लेयर है ना, जिस जो इनका वेस्ट प्रोडक्ट है, जो इनकी इरिटेशन की वजह से सिक्रीट हुए, क्योंकि कुछ बाहर से आया है, इनको क्या हो रही है, इरिटेशन हो रही है, उस इरिटेशन की वजह से क्या हुआ, नैक्रे लेयर सिक्रीट हुई उसी फॉरेन पार्टिकल के ऊपर। अब जब ये नैक्रे लेयर सिक्रीट होके हमें पता है क्या दे रही है, इसी नैक्रे लेयर से, इसी फॉरेन पार्टिकल की हेल्प से क्या बन रहा है, आपका पर्ल बनता है। तो इस तरह से होती है क्या, पर्ल फॉर्मेशन होती है। इस तरह से क्या होती है, पर्ल फॉर्मेशन होती है in case of Pinctada vulgaris. ठीक है, तो यहाँ हमने कर लिया है Mollusca. Now let's move on to Echinodermata. ठीक है, किस पे मूव ऑन करते हैं, मूव ऑन करते हैं आपके इकाइनोडर्मेटा। अब यार इकाइनोडर्मेटा के बारे में आपने ये तो देखा होगा ना, काफी अलग-अलग कुछ चीजें हैं इसके अंदर, है ना। जैसे जनरल बॉडी सरफेस से मैक्सिमम चीजें यहाँ पर हो रही हैं। किससे हो रही हैं? जनरल बॉडी सरफेस से यहाँ पर क्या हो रहा है, मैक्सिमम चीजें किससे हो रही है, जनरल बॉडी सरफेस से यहाँ पर आपने देखने को मिली। बाकी जबकि इसके पिछले पुराने, मतलब इससे पहले वाले जो फाइलम है उनमें अलग-अलग ऑर्गन है, लेकिन यहाँ पर फिर भी क्या हो गया, थोड़ा पीछे चला गया है ना, बैकवर्ड इवोल्यूशन हो गया ऐसा लगता है। तो थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं। जब हम लोग इकाइनोडर्म्स की बात करते हैं तो इकाइनोडर्म्स क्या है, स्पाइनी बॉडीड एनिमल है। इनकी बॉडी में क्या है, स्पाइन्स है। मोलस्का का क्या थे, मोलस्कन्स क्या थे, सॉफ्ट बॉडीड ऑर्गेनिजम्स थे, और ये क्या है, they are spiny bodied organism. ठीक है, स्पाइनी बॉडीड ऑर्गेनिज्म ये लोग होते हैं। इसके अलावा जब हम लोग इनके हैबिटेट की बात करते हैं तो दे आर एक्सक्लूसिवली मराइन। क्या है, एक्सक्लूसिवली मराइन है। अब जब हम लोग इनके बॉडी की बात करते हैं, बॉडी स्ट्रक्चर की बात करते हैं, तो ऐसा लगता है कि इनकी बॉडी में एक बीच में सेंट्रल डिस्क है और रेडियल आर्म प्रेजेंट है। सेंट्रल डिस्क है और रेडियल आर्म प्रेजेंट है। ठीक है, इनकी बॉडी में क्या है, एक सेंट्रल डिस्क मिलेगी और फिर क्या मिलेगी, रेडियल आर्म्स आपको देखने को मिलेगी। अब अगर मैं इसको ड्रॉ करूं तो कुछ ऐसा आपको देखने को मिल सकता है। एक क्या है हमारे पास, एक आपकी है सेंट्रल डिस्क, ठीक है, और फिर क्या है हमारे पास, फिर आपकी है रेडियल आर्म्स। ठीक है, रेडियल आर्म्स। और हमने क्या बोला है, they are spiny bodied organism, तो इसके ऊपर क्या प्रेजेंट होते हैं, स्पाइन्स प्रेजेंट होते हैं।
ऐसे करके यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, स्पाइंस प्रेजेंट है। तो ये क्या है बच्चों, this is the central disc, और ये क्या है, रेडियल आर्म्स। और रेडियल आर्म्स के ऊपर क्या प्रेजेंट है यार, आपका स्पाइन्स प्रेजेंट है, क्योंकि they are the spiny bodied organism. अब इन्हीं में क्या प्रेजेंट है, इस सेंट्रल डिस्क में नर्व रिंग प्रेजेंट है और चारों तरफ क्या प्रेजेंट है, रेडियल नर्व्स प्रेजेंट है। इसी सेंट्रल डिस्क में क्या हो रहा है, इसी सेंट्रल डिस्क में यहां पर नर्व रिंग प्रेजेंट है और चारों तरफ क्या प्रेजेंट है, रेडियल नर्व्स प्रेजेंट है। इसी सेंट्रल डिस्क में क्या है, आपकी नर्व रिंग है, ठीक है, और यहां पर क्या प्रेजेंट है, आपके रेडियल नर्व्स प्रेजेंट है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ इनकी बॉडी का स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है। क्या आप देखने को मिल रहा है, इनकी बॉडी का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से हमें देखने को मिलेगा, ठीक है, क्लियर है। अब हम लोग जब इसके और आ, क्या कहते हैं और कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो इसके पास क्या प्रेजेंट है, एक वाटर वस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट है, ठीक है। स्पॉन्जेस के पास वाटर कैनाल सिस्टम था, इसके पास वाटर वस्कुलर सिस्टम है, दोनों में डिफरेंस है। वाटर वस्कुलर और वाटर कैनाल में कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि भूल जाते हो, एक ही चीज नहीं है, दो अलग-अलग चीजें हैं ये, ठीक है, क्लियर है, एक ही चीज नहीं है, दो अलग-अलग चीजें हैं ये, ठीक है। और इस वाटर वस्कुलर सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, इस वाटर वस्कुलर सिस्टम को हम लोग एम्बुलैक्रल सिस्टम भी बोलते हैं, या फिर हम लोग क्या बोलते हैं, एम्बुलैक्रल सिस्टम, ठीक है, ये एम्बुलैक्रल सिस्टम भी इसे बोला जाता है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, ठीक है। स्पाइंस के अलावा इनकी बॉडी पे क्या प्रेजेंट होता है, पेडिसिलेरी भी प्रेजेंट होती है, पेडिसिलेरी प्रेजेंट ऑन बॉडी। और ये क्या है, they are responsible for cleaning the surface. Pedicellariae क्या कर रही हैं, सफाई कर रही हैं। ये क्या करती हैं, रिस्पॉन्सिबल फॉर क्लीनिंग सरफेस, ठीक है, क्लियर है। सरफेस को क्लीन करने का काम कर रही हैं, सरफेस को क्लीन करने का काम कर रही हैं, ठीक है। एपिडर्मिस की बात करें तो these echinoderms have simple epidermis, simple epidermis है, ठीक है। क्या है, सिंपल एपिडर्मिस आपको देखने को मिलती है in case of इकाइनोडर्म्स। क्या देखने को मिल रही है? इन केस ऑफ इकाइनोडर्म्स आपको सिंपल एपिडर्मिस देखने को मिलती है, ठीक है। Symmetry पता है ना, अडल्ट में इनमें radial symmetry है, जबकि लार्वा में आपको क्या मिलेगी? bilateral symmetry मिलेगी। तो यार ये याद रखना है, ठीक है, याद रखना है, ठीक है। अब इनके पास जो माउथ है, जो माउथ है वो वेंट्रल सरफेस पे है, और जो आपकी एनस है, जो इनकी एनस है वो कहाँ मिलेगी? डोर्सल सरफेस पे देखने को मिलती है, ठीक है। माउथ क्या है? माउथ आपका कहाँ मिल रहा है? वेंट्रल सरफेस पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। और एनस कहाँ देखने को मिल रही है? डोर्सल सरफेस पे देखने को मिलती है, ठीक है। एनस कहाँ है? डोर्सल सरफेस पे है। माउथ कहाँ है? वेंट्रल सरफेस पे है, ठीक है। अब इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम है आपको पता है क्या है? ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है, और वो सर्कुलेशन किसके थ्रू हो रहा है? उस एम्ब्यूलैक्रल सिस्टम के वजह से हो रहा है, इस वाटर कैनाल सिस्टम के वजह से हो रहा है, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है बच्चों? ठीक है। अब अगर हम लोग इनकी बात करते हैं डेवलपमेंट की, तो डेवलपमेंट क्या है इनकी? इनडायरेक्ट है, और फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल। डेवलपमेंट क्या है? इनडायरेक्ट है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है, यानी कि कोई ना कोई लार्वल स्टेज तो होगी, बिल्कुल होगी, है ना, लार्वल स्टेज तो होगी यार। अगर इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, इनडायरेक्ट तभी तो है जब लार्वल स्टेजेस के थ्रू फिर अडल्ट बन रहा है। और अभी हमने पढ़ा भी कि अडल्ट में आपको radial symmetry मिलेगी और लार्वा में आपको bilateral symmetry मिलेगी। तो क्या है? डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है। और अगर हम लोग सेक्सेस की बात करें तो हमें सेक्सेस सेपरेट मिलते हैं, ठीक है, सेक्सेस आर सेपरेट, ठीक है। सेक्सेस क्या है? सेक्सेस आर सेपरेट, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। अब यहां पर आप लिख सकते हो कि this this water vascular system is responsible for food capture and its distribution, locomotion and respiration. ये किस किस के लिए रिस्पॉन्सिबल है? Food capture and its distribution, locomotion and respiration, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। तो ये सारी चीज क्या है? एक जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स है किसकी? इकाइनोडर्मेटा की। अब हम लोग क्या करते हैं, इसकी क्लासेस कर लेते हैं और क्लासेस के साथ साथ इसका वाटर वस्कुलर सिस्टम को भी थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है, we are doing classes of Echinodermata, ठीक है, क्लासेस ऑफ इकाइनोडर्मेटा। अब इनकी क्लासेस का जब हम लोगों ने आ, क्या किया है, इनकी क्लासेस को जब हम लोगों ने देखा है तो हम लोगों ने इनको डिवाइड करा है on the basis of body structure, कि इनकी बॉडी का स्ट्रक्चर कैसा है उसके बेसिस पे हमने इनकी क्लासेस को डिवाइड करा है, ठीक है। तो चलो क्लासेस करते हैं, ठीक है। तो जो पहली क्लास है दैट इज होलोथुरोइडिया। क्या है पहली क्लास? होलोथुरोइडिया। अब जब हम लोग होलोथुरोइडिया की बात करते हैं तो इनकी बॉडी कैसी है? इलोंगेटेड बॉडी है, ठीक है। क्या है? इलोंगेटेड बॉडी है, ठीक है। और एग्जाम्पल है कुकुमेरिया, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं? सी कुकुम्बर भी बोलते हैं। अगर आप कुकुम्बर को देखोगे, खीरे को देखोगे, उसकी बॉडी का स्ट्रक्चर भी कैसा इलोंगेटेड होता है, तो इनकी बॉडी का स्ट्रक्चर भी कैसा होगा? इलोंगेटेड होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है इसका इकाइनो आइडिया, इकाइनो आइडिया। अब जब हम लोग इकाइनो आइडिया की बात करते हैं तो इनका जो बॉडी का स्ट्रक्चर है बच्चों वो आपको देखने को मिलेगा फ्लैट बॉडी, ठीक है। फ्लैट बॉडी आपको यहां पर देखने को मिलती है, ठीक है, फ्लैट बॉडी। और एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल में क्या आ जाता है, यहां पर इकाइनस आ जाता है, और इसको प्यार से क्या बोला जाता है? सी अर्चिन बोला जाता है। क्या बोला गया है इसको? प्यार से सी अर्चिन बोला गया है। अब इसकी जो नेक्स्ट बॉडी है, नेक्स्ट टाइप ऑफ क्लास है, दैट इज क्राइनोआइडिया। क्या है? क्राइनोआइडिया। अब जब हम लोग क्राइनोआइडिया के स्ट्रक्चर की बात करते हैं, बॉडी स्ट्रक्चर की बात करते हैं, तो इनकी बॉडी कैसी है? प्लांट लाइक, ठीक है। इनकी बॉडी कैसी होती है? प्लांट लाइक, ठीक है। इसलिए इसका एग्जाम्पल भी क्या है? Sea lily is the example. Example क्या है? सी लिली एग्जाम्पल है, जिसको हम लोग एंटीडॉन भी बोलते हैं। क्या है एग्जाम्पल? सी लिली, और इसको क्या बोला जाता है? एंटीडॉन भी बोला जाता है, ठीक है। अब इसकी जो नेक्स्ट क्लास है यार, एक मिनट, ठीक है। अब इसकी क्राइनो आइडिया के बाद जो इसकी नेक्स्ट क्लास है दैट इज एस्टीरियो आइडिया। क्या है? एस्टीरियो अब जब भी हम लोग एस्टीरियो आइडिया की बात करते हैं तो इनकी बॉडी कैसी है, इनकी बॉडी इज स्टार लाइक, ठीक है, इनकी बॉडी कैसी है, स्टार लाइक। और एग्जाम्पल क्या है आपकी, स्टार फिश, और इसका नाम क्या है दूसरा, एस्टीरियस, ठीक है। और आपका जो लास्ट क्लास है इसकी, दैट इज ऑफ्यूरो आइडिया, ठीक है, ऑफ्यूरो आइडिया। अब इनकी जो ऑफ्यूरो आइडिया है यार, इनकी बॉडी भी कैसी है, स्टार लाइक बॉडी आपको यहां पर देखने को मिलेगी, बट इनके आर्म्स क्या होंगे, शार्प आर्म्स होंगे। इनकी बॉडी कैसी देखने को मिलेगी यार, स्टार लाइक है, star like with sharp arms, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, ऑफ्यूरिया, और इसको हम लोग प्यार से क्या बोलते हैं, ब्रिटल फिश भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, these are the classes of, uh, phylum Echinodermata. अब हमने क्या देखना था यार, हमने देखना था इसका स्ट्रक्चर, मतलब वाटर वास्कुलर कैनाल का स्ट्रक्चर देखना था। एक बार वो देख लेते हैं। ऐसे करके इसका क्या रहता है यार, स्ट्रक्चर रहता है, ठीक है, क्या रहता है इसका कुछ स्ट्रक्चर ऐसे करके आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ऐसे करके आपको इसका स्ट्रक्चर देखने को मिलता है।
किसका? आपका इकाइनोडर्मेटा का water water canal, water vascular system कुछ ऐसा है, ठीक है। अब इसके अंदर कुछ और पार्टिकल्स भी हमें देखने को मिलेंगे, ठीक है, इसके अंदर हमें कुछ और पार्टिकल्स भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो एक पार्टिकल का नाम है टाइड मैन्स बॉडी। ये जो येलो में ये ना हर जगह देखने को मिलेगा। ये क्या है? This is Tiedemann's body. और ये किस लिए यूज हो रहा है? ये होता है फैगोसिटिक इन नेचर। कैसा है? फैगोसिटिक इन नेचर ये होता है। दूसरा क्या है? पॉलियन वेसिकल। और ये क्या करता है? मेंटेन हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, ठीक है। ये क्या है? दूसरा क्या है? दूसरा है यार पॉलियन वेसिकल। और ये क्या कर रहा है? हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर को, मतलब अगर अगर पानी ज्यादा है तो ये क्या करेगा? पानी एब्जॉर्ब कर लेगा वेसिकल में। अगर पानी कम है तो पानी को छोड़ देगा, ठीक है। तो ये दो काम कौन कर रहा है? पॉलियन वेसिकल करता है। इसके पास क्या प्रेजेंट है? ट्यूब फीट प्रेजेंट है फॉर लोकोमोशन। और ये क्या है? सकर्स फॉर एंकरेजमेंट। किसके लिए? एंकरेजमेंट के लिए क्या है? सकर्स प्रेजेंट होते हैं। अब ऊपर ये आपको क्या दिख रहा है? छलनी जैसा एक स्ट्रक्चर दिख रहा है जिसका नाम है मेड्रोपोराइट, ठीक है। ये क्या है? This is known as madreporite plate, madreporite plate. और ये क्या है? This is the madreporite canal. ये किस लिए काम आ रहा है? ये काम आता है यार आपके प्रे को कैप्चर करने के लिए, ठीक है। किस काम आ रहा है? प्रे को कैप्चर करने के लिए काम आता है। और इसी पूरे सिस्टम से क्या हो रहा है? फूड कैप्चर हो रहा है, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है, respiration हो रही है, सर्कुलेशन हो रही है। किससे? इन इसी पूरे स्ट्रक्चर से, ठीक है। तो यहां पर क्या खत्म होता है यार? यहां पर खत्म होता है हमारा फाइलम इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। क्या खत्म हो रहा है? फाइलम इकाइनोडर्मेटा यहां पर समाप्त होता है। नेक्स्ट आपका आ जाता है यार हेमिकॉर्डेटा। क्या आ जाता है? हेमिकॉर्डेटा। अब जब भी हम लोग हेमिकॉर्डेटा की बात करते हैं तो हेमी यानी कि आधा, यानी कि इनके अंदर कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स कैसी हैं, कुछ कैरेक्टरिस्टिक इनमें है कॉर्डेटा की तरह, बट पूरी तरह से कॉर्डेट्स नहीं है, ठीक है। इसलिए पहले अब इनको क्या कर दिया, अलग से इनका फाइलम बना दिया है जिसका नाम दे दिया है हेमी कॉर्डेटा, ठीक है। ज्यादा कुछ नहीं है इसमें, है ना, छोटू सा फाइलम है, तो कर लेते हैं इसे भी आज ही, ठीक है, ताकि हम लोग कल फ्रेश कॉर्डेट से स्टार्ट कर सके, ठीक है। किससे स्टार्ट करें? कॉर्डेट से स्टार्ट कर सके। अब जब भी हम लोग हेमिकॉर्डेटा की बात करते हैं तो इनको हम लोग क्या बोला बोलते हैं? इनको हम लोग एकॉन वॉर्म्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एकॉन वॉर्म्स भी बोलते हैं। इनकी जो, इनका जो माउथ है उन वो क्या है, इस, इनके माउथ पे एक आउटग्रोथ प्रेजेंट है, उस आउटग्रोथ को बोला जाता है बकल डाइवर्टिकुलम, ठीक है। माउथ के पास क्या है? माउथ Has outgrowth called buccal diverticulum. Buccal diverticulum बोलते हैं किसको? माउथ की आउटग्रोथ को, ठीक है, क्लियर है। अब नेक्स्ट चीज, इनके अंदर क्या प्रेजेंट होती है? अगर हम लोग इनकी बॉडी को देखें तो इनकी body is divided into three parts. पहला क्या है? प्रोबोसिस, ठीक है, पहला क्या है? प्रोबोसिस। दूसरा क्या है? ट्रंक, ठीक है, दूसरा क्या है? कॉलर, और तीसरा क्या है? ट्रंक, ठीक है। और अगर इनकी ऑर्गेनिज्म की बॉडी मैं बनाऊं, अगर इनका स्ट्रक्चर मैं बनाऊं, आपकी बुक में दे रखा है एक ब्राउनिश ब्लैकिश कलर का एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है आपकी बुक में, तो कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर यहाँ पर इनको आप आपका देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये क्या है? एक तरह का हेमिकॉर्डेट है। अब इसके अलावा बॉडी हमने देख ली तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। They are also exclusively marine, यानी कि मराइन वाटर में ये हमें देखने को मिलेंगे। ये क्या है? They are exclusively marine. Next चीज जो हम लोग इसमें देखते हैं वो है कि इनके पास ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है। सर्कुलेशन कैसा है? ओपन है, मैं ऑलरेडी लिखवा चुकी हूं, ठीक है, ओपन है क्या? सर्कुलेशन। इसके अलावा एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलती है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेगी। सेक्सेस आर सेपरेट, सेक्सेस कैसे हैं? सेक्सेस आर सेपरेट, ठीक है, हर इंडिविजुअल में अपना खुद का एक अलग सेक्स प्रेजेंट होगा। सेक्सेस कैसे हैं? सेपरेट है, यानी कि मेल और फीमेल कैसे हैं? सेपरेट है। डेवलपमेंट कैसी है? इनडायरेक्ट डेवलपमेंट हमें देखने को मिलती है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, ठीक है। और एग्जाम्पल्स की अगर हम लोग बात करें तो एग्जाम्पल्स में हमारे पास क्या है? एक्सक्रीशन, uh, यार हमें पता है ना एक्सक्रीशन किससे हो रहा है? प्रोबोसिस ग्लैंड से, ठीक है। तो प्रोबोसिस ग्लैंड से क्या हो रहा है, यहाँ पर फिर भी लिख देती हूँ, प्रोबोसिस ग्लैंड से क्या हो रहा है आपका एक्सक्रीशन, ठीक है। अब एग्जाम्पल की बात करूं तो बेलानोग्लॉसस, ठीक है, और सैकोग्लॉसस। बेलानोग्लॉसस का जो दूसरा नाम है दैट इज टंग वॉर्म। क्या नाम है? टंग वॉर्म, टंग वॉर्म, ठीक है, तो यहाँ पर आज हमारा आज का लेक्चर खत्म होता है। तो बच्चों इसी के साथ हमारा क्या खत्म हो गया है, आपका invertebrates खत्म हो गया, हेमिकॉर्डेट्स खत्म हो गया। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं कॉर्डेट्स, ठीक है। तो कॉर्डेट्स को भी हम लोग क्या करेंगे, दो या दो लेक्चर में कंप्लीट करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यार ये सारी चीज़ें आपको बहुत इत्मीनान से, बड़े अच्छे से, हर एक चीज़ सफिशेंट है आपके नीट के लिए या आपके बोर्ड्स के लिए, थोड़ा सा ज़्यादा है बट सफिशेंट है नीट की तैयारी के लिए। तो मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बच्चों।
Check, check it.